Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So so, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ किस तरह से आप दो मीटर कपड़े से एक ब्यूटीफुल सा Skirt बना सकते हैं। हम सबको पता है कि एक अच्छा सा Skirt बनाने के लिए हमें काफ़ी ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत होता है, बट आज के वीडियो में मैं आपको एक प्रोसेस दिखाऊंगी जिसमें आप minimum कपड़े के साथ भी एक ब्यूटीफुल सा Skirt बना सकते हैं जो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। ठीक है, सो यहाँ पे मुझे चाहिए 2.2 मीटर Febric. अगर आपके पास 2 मीटर Febric भी है ना तो भी आप ये Skirt बना सकते हैं। So now without any further delay let's get into the video. So यहाँ पे मेरे पास 2.2 मीटर का कॉटन का कपड़ा है। तो सबसे पहले हमें इस पे मार्क करना है, तो इसके लिए हम इसको ओपन कर देते हैं और इसका उल्टी साइड पे हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। ये सीधी साइड है तो हम इसको उल्टी साइड में फोल्ड कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें मार्क सीधी साइड पे नहीं उल्टी साइड से करना होता है। तो इसको हम ओपन करके फोल्ड कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे डबल फोल्ड कर दिया है और अभी उसके बाद हमें इसको और एक बार फोल्ड करना है। तो ये हो गया है फोर फोल्ड, ठीक है। फोर फोल्ड करने के बाद उसको और एक बार फोल्ड करना है क्योंकि यहाँ पे एट फोल्ड होगा। सो ये हो गया है एट फोल्ड। तो सबसे पहले हमें कपड़े को इस तरह से एट फोल्ड कर लेना है। अभी हमें लेंथ के लिए मार्क करना है, तो हमें लेंथ का जो मेज़रमेंट है वो लेना है नीचे से, ठीक है। और नीचे का जो बॉर्डर है वो सेम रह जाएगा, उस पर मुझे कोई फोल्डिंग के लिए सिलाई नहीं करना है। तो मैं यहाँ पे लेंथ उतना ही लूँगी जितना कि रेडी लेंथ है। तो यहाँ पे मेरा रेडी लेंथ है थर्टी एट, मैं थर्टी एट ले लूँगी। अगर आप नीचे फोल्ड करते हैं, stitching करते हैं, तब यहाँ पे वन इंच मार्जिन के लिए ले लेना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नहीं कर रही हूँ, तो मैं यहाँ पे थर्टी एट पे पॉइंट ले रही हूँ क्योंकि मेरा नीचे का जो बॉर्डर है वो मुझे सेम रखना है, वहाँ पे कोई stitching नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दोनों साइड पे थर्टी एट पे पॉइंट ले लूँगी और ये हो गया हमारा लेंथ। लेंथ आपको नीचे से लेना है। सो अभी ये जो दो पॉइंट है इसको हम इस तरह से मिला देते हैं, तो ये हो गया हमारा लेंथ, ठीक है। तो ये हमारा लेंथ का मार्क हो गया है। अभी ये जो मार्क मुझे मिला है लेंथ का, इसका हमें मेज़रमेंट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना आ रहा है, इलेवन इंच। तो इसका मिडिल ले लेना है हमें, तो यहाँ पे आ रहा है साढ़े पाँच इंच, ठीक है। तो साढ़े पाँच इंच पे हमने एक पॉइंट ले लिया। सो अभी हमें ये दो साइड का हाफ करना है। तो ये देख लीजिए यहाँ पे इस तरह से हमें इंची टेप को रखना है और उसको इस तरह से हमें फोल्ड कर लेना है। तो ये जो हमारा मिल जाएगा फोल्ड करने के बाद, ये हमारा हाफ हो गया है। अभी साढ़े पाँच इंच का जो पॉइंट है वो उस पॉइंट से इस तरह से दोनों साइड पे हमें ये जो हाफ मिला है हमें इस तरह से उस हाफ को रख के पॉइंट ले लेना है, ठीक है। तो इस तरह से हो गया है, साढ़े पाँच इंच में रखना है और इस तरह से पॉइंट ले लेना है। अब ये पॉइंट से हमें इस तरह से इंची टेप को रखना है, स्लांटिंग पे रखना है और इस तरह से हमें मार्क कर लेना है, ठीक है। तो ऐसे हमारा हो गया यहाँ पे सिक्सटीन इंच। यहाँ पे भी हमें रखना है स्लांटिंग पे और सेम इस तरह से पॉइंट ले लेना है। तो यहाँ पे भी हम सिक्सटीन इंच पे पॉइंट ले लेते हैं, दोनों तरफ में सेम ही रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से हमें दोनों तरफ में पॉइंट ले लेना है। अभी इन दोनों पॉइंट को इस तरह से हमें मिला देना है। ये साइड को भी हम इस तरह से मिला देंगे।
सो ये हो गया है मार्क। अभी हम इसका cutting कर लेते हैं। तो इस तरह से हम इसका cutting कर लेंगे, ठीक है। सो, ये हो गया हमारा cutting. अभी यहाँ पे कितना पीसेस मिलेगा, यहाँ पे हमारा एट पीसेस मिलेगा। मैं आपको दिखा देती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो हमारा यहाँ पे हमें आठ पीस मिल गया है, ठीक है। अभी हमें इसका stitching करना है। तो मैं इसको अब आपको एक बार ओपन करके दिखा देती हूँ। सो ये हो गया हमारा Skirt का cutting. ये जो पोर्शन है इसको हमें stitching करके जुड़ना है। और बोला था ना नीचे का ये जो एजेस है, ये जो नीचे का एजेस आपको दिखाई दे रहा है, ये हमें stitching नहीं करना है, वो हमें ऐसे ही रखना है। तो इसीलिए हमने लेंथ उतना ही लिया था जितना हमारा रेडी लेंथ है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Skirt का cutting. सो अभी हमें stitching करना है। तो किस तरह से stitching करना है, यहाँ पे इस तरह से रखना इंची टेप को और यहाँ पे दो इंच करके हमें पॉइंट ले लेना है, ठीक है। सभी में हम इस तरह से दो इंच दो इंच करके पॉइंट ले लेंगे जितना भी हमारा यहाँ पे cutting है। सो इस तरह से सभी cutting में हम इस तरह से दो इंच दो इंच करके पॉइंट ले रहे हैं। सो ये हो गया हमारा पॉइंट लेना। अभी क्या करना है, ये दो पीसेस को इस तरह से लेना है और इस तरह से लेने के बाद यहाँ पे इंची टेप के थ्रू हमें हाफ इंच पे मार्क कर लेना है, ठीक है। दोनों पीसेस को एक साथ में लेके इस तरह से हमें हाफ इंच हाफ इंच करके मार्क कर लेना है। सो इसी तरह से आप भी बाकी का कर लेना, यही प्रोसेस फॉलो करके मैं आपको एक ही करके दिखा रही हूँ, ठीक है। अभी इन पॉइंट को हम इस तरह से मिला देते हैं। कहाँ तक मिलाना है, जो दो इंच पे हमने पॉइंट लिया था इस तरह से हमें मिला देना है, ठीक है। तो अभी हमें यहाँ पे stitching कर लेना है, इसके ऊपर से इस तरह से हमें stitching कर लेनी है। तो इसी प्रोसेस फॉलो करके आप बाकी का भी stitching कर लीजिए, जितना भी हमारा स्लीट है सभी में आप इस तरह से stitching कर लीजिए। मैं यहाँ पे थोड़ा रुक रही हूँ, आप देख लीजिए कहाँ तक stitching करनी है, बिल्कुल यहाँ तक, ठीक है। इस तरह से हमें जो हमने पॉइंट लगाया था, सो सभी में हमने दो इंच में पॉइंट लिया है तो सभी का सेम आएगा, इसीलिए हमने दो इंच में सभी का पॉइंट ले लिया है। तो इस तरह से सभी पीसेस को हम इस तरह से ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। तो चलिए सभी को ज्वाइन कर लेते हैं। सो अब देख लीजिए सभी पीसेस को हमने ज्वाइन कर दिया है। जिस तरह से हमने एक आपको करके दिखाया है ना, सेम प्रोसेस में हमने बाकी पीसेस को भी ज्वाइन कर लिया है। अभी हमने जो ज्वाइन किया है उसके ऊपर हमें सारे जो ज्वाइनिंग है उसके ऊपर हमें टॉप सिलाई लगानी है। तो किस तरह से टॉप सिलाई लगानी है मैं आपको दिखा देती हूँ, ठीक है। अभी हमें सभी में इस तरह से किनारे से, एकदम किनारे से stitching लगा देना है, ठीक है। इस तरह से एकदम किनारे से टॉप स्टिच लगता है तो इस तरह से किनारे से हम stitching लगा देंगे। सभी में हम stitching कर देते हैं टॉप स्टिच।
अभी हमें Skirt में लाइनिंग लगाना है तो उसके लिए हमने लाइनिंग ले लिया है और उसको हमने सबसे पहले इस तरह से डबल फोल्ड कर दिया है और इस तरह से हमने इसको ऐसे करके डायगोनल करके इस तरह से फोर फोल्ड कर लेना है, ठीक है। इस तरह से हम फोर फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर हम Skirt को रखेंगे। Skirt को भी हमें यहाँ पे फोर फोल्ड कर लेना है, यानी कि Skirt का जो वेस्ट पार्ट है ना, इसको भी हमने फोर फोल्ड कर लिया है और इस तरह से हम इसके ऊपर रख देंगे। तो हमारा जो लाइनिंग है वो भी फोर फोल्ड में है और जो Skirt का जो वेस्ट पार्ट है वो भी फोर फोल्ड में है। तो इस तरह से अच्छे से लगाने के बाद, रखने के बाद यहाँ पे हमारा वेस्ट पार्ट में मार्क कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे हम मार्क कर लेंगे। सो यहाँ पे हम मार्क कर लेते हैं। तो ये हो गया हमारा वेस्ट पार्ट। अभी हमें इस वेस्ट पार्ट से लेंथ ले लेना है। तो यहाँ पे हमें लेंथ लेना है 24 इंच। मैं यहाँ पे 24 इंच पे पॉइंट ले रही हूँ। और जिस तरह से अम्ब्रेला cutting होता है, umbrella cutting फ्रॉक या Skirt का, सेम उसी तरह से इस तरह से आपको 24 24 करके इस तरह से मार्क कर लेना है, ठीक है। जैसे umbrella cutting होता है ना, सेम उसी तरह से। तो इस तरह से अम्ब्रेला umbrella cutting की तरह हम 24 पे मार्क कर लेते हैं और अभी सभी मार्क को हम इस तरह से मिला देते हैं, ठीक है। तो जिस तरह से आप umbrella cutting करते हो सेम उसी तरह से इस लाइनिंग का cutting होगा। नीचे यहाँ पे हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा जुड़ेगा, ठीक है। तो अभी हम सबसे पहले इसको cutting कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं कि किस तरह से कपड़े को हमें जोड़ना है। तो ये नीचे पट का हमारा cutting हो गया है और अभी हम वेस्ट का भी cutting कर लेते हैं। सो यहाँ पे नीचे अभी हमें लाइनिंग फिर से अटैच करना है। मेरे पास यहाँ पे कैन कैन नहीं है, अगर मेरे पास कैन कैन होता तो मैं कैन कैन अटैच करता। अगर आपके पास कैन कैन है तो आप कैन कैन अटैच कर देना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर से मैंने लाइनिंग ले लिया है और इसका विथ है जो हमारा ये जो नीचे जो umbrella cut का जो घेरा है ना उसका डबल है, ठीक है। और इसका जो लेंथ है वो है टेन इंच। तो इस तरह से जैसे हम कैन कैन अटैच करते हैं सेम उसी तरह से हम यहाँ पे पूरा अटैच कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे पूरा स्टिच कर लिया है। तो यहाँ पे क्या होगा, Skirt का जो वॉल्यूम है ना वो अच्छा रहेगा। अगर कैन कैन है आपके पास तो आप कैन कैन अटैच कर लीजिए। तो अभी इसका जो वेस्ट पार्ट है इसके साथ Skirt का जो वेस्ट पार्ट है इसको हमें इस तरह से रख के stitching कर लेना है। सो लाइनिंग का वेस्ट पार्ट और Skirt का वेस्ट पार्ट को हमने अटैच कर दिया है। अभी क्या करना है, जो हमारा Skirt का जो दोनों साइड है ना, जो ओपन है अभी, यहाँ पे हमें तीन इंच तक एक पॉइंट कर लेना है, क्योंकि ये जो तीन इंच है ना ये हमारा ओपन रहेगा। तो ये ओपन पोर्शन को हमें फिनिशिंग देना है। तो इस तरह से हमें हाफ इंच पे हाफ इंच पे फोल्ड करके जिस तरह से हम फिनिशिंग देते हैं तो इस तरह से हमें हाफ इंच हाफ इंच करके फोल्ड करके यहाँ पे stitching कर लेना है। ये दोनों साइड पे ही करना है, Skirt का जो दोनों साइड है दोनों साइड पे हम इस तरह से तीन इंच तीन इंच करके कर लेंगे, ठीक है। तो इसको हमें stitching कर लेना है। यहाँ पे हम पॉइंट कर देते हैं तो बस इतना हमारा ओपन रहेगा।
सो उसके बाद हमें कमर पट्टी के लिए कपड़े लेना है। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उस कपड़े से हमें कमर पट्टी निकालना है। तो कमर पट्टी के लिए जो हमारा लेंथ रहेगा कपड़े का, वो जो हमारा Skirt का वेस्ट पार्ट है उससे हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना है और इसका विड्थ रहेगा फाइव इंच, ठीक है। तो फाइव इंच चौड़ाई में और जितना हमारा वेस्ट है इस तरह से आप मेजरमेंट कर लीजिए, उससे हमें एक इंच एक्स्ट्रा करके यहाँ पे कमर पट्टी के लिए कपड़े निकालना है। तो हम कमर पट्टी के लिए कपड़े cutting करते हैं। तो यहाँ पे हमने कमर पट्टी के लिए कपड़े ले लिया है, फाइव इंच हुई थे। अभी इसका जो दो किनारे हैं ना, इन दो किनारों को इस तरह से हमें फिनिशिंग दे देना है, जैसे हम हाफ इंच करके फिनिशिंग करते हैं सेम प्रोसेस में जो हमारा कमर पट्टी है दोनों साइड पे इस तरह से हम stitching करके फिनिशिंग दे देते हैं। सो यहाँ पे हमारा कमर पट्टी का फिनिशिंग हो गया है। अभी हमें यहाँ पे stitching करना है Skirt के साथ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप Skirt के साथ, यहाँ पे Skirt का सीधी साइड है, तो सीधी साइड के ऊपर तरफ ही जो हमारा कमर पट्टी है उसका सीधी साइड को इस तरह से मिलाना है, ठीक है। दोनों तरफ ही सीधी साइड एक ही तरफ रहेगा, आप देख लीजिए दोनों का कमर पट्टी और Skirt का। तो इस तरह से दोनों सीधी साइड को सेम सेम डायरेक्शन पे रखना है और इस तरह से लेके हाफ इंच करके यहाँ पे stitching कर देना है। पूरा जो हमारा वेस्ट पार्ट है इस तरह से हमें कमर पट्टी को अटैच कर देना है, ठीक है। सो यहाँ पे हमारा कमर पट्टी अटैच हो गया है। अभी इसके ऊपर हमें एक टॉप सिलाई लगा देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम किनारे से, एकदम किनारे से जो हमारा कमर पट्टी है इसके ऊपर यहाँ पे टॉप सिलाई लगा देंगे। सो यहाँ पे जो कमर पट्टी है उस पर हमें टॉप सिलाई लगा दिया है। अभी हमें यहाँ पे इसको इस तरह से ऐसे फोल्ड करना है, इस तरह से हम फोल्ड करेंगे और यहाँ पे ऐसे रख के यहाँ पे हमें इस तरह से पूरे कपड़े में इस तरह से रख के यहाँ पे किनारे से यहाँ पे stitching कर देना है। तो सबसे पहले हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं, stitching कर लेते हैं। सो यहाँ पे कमर पट्टी का stitching हो गया है। अभी हमें जो साइड है, साइड को हमें अटैच करना है। तो सबसे पहले हमें लाइनिंग को अटैच करना है, उसके बाद जो Skirt का जो Febric है उसको हमें अटैच करना है। तो सबसे पहले इस तरह से लाइनिंग का जो साइड है, दोनों कॉर्नर है, इस तरह से लेना है और यहाँ पे stitching कर देना है, ठीक है। सबसे पहले हमें लाइनिंग को stitching करना है। तो लाइनिंग को हमें सबसे पहले इस तरह से लेके साइड को stitching कर देना है। सो लाइनिंग का stitching हो जाने के बाद, लाइनिंग का साइड stitching हो जाने के बाद अभी हमें Skirt का जो कपड़ा है उसको हमें stitching करना है। बस याद रखना, ये जो हमने तीन इंच यहाँ पे स्टार्टिंग पे किया था ना, यहाँ पे हमने stitching किया था, फिनिशिंग दिया था, ये तीन इंच हमारा ओपन रहेगा, इसको हमें stitching नहीं करना है। वो तीन इंच छोड़ के पूरा यहाँ पे Skirt को हमें इस तरह से साइड को हमें ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। तो अभी हम इसका ज्वाइनिंग कर लेते हैं। बस याद रखना वो तीन इंच हमें छोड़ना है, वो हमारा ओपन रहेगा। सो पूरा Skirt का साइड stitching हो गया है और जो तीन इंच मैंने छोड़ने के लिए बोला था, यहाँ पे मैंने एक पिन अटैच करके रखा है ताकि समझ में आए। तो यहाँ तक ही हमें stitching करना है, ठीक है। तो मैं दिखा देती हूँ, बस यहाँ तक हमें stitching करना है, ये बात याद रखना। तो ये हो गया है हमारा Skirt का stitching, ठीक है। तो यहाँ पे हमें stitching को कंप्लीट कर लेना है, ऊपर नहीं आना है। सो इस तरह से बहुत ही कम कपड़े के साथ एक ब्यूटीफुल सा Skirt का stitching कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Skirt का cutting, बस यहाँ तक हमारा stitching कंप्लीट हो गया है। अभी बस एक डोरी बनाना है और हमारा जो कमर पट्टी था उसके अंदर हमें डाल देना है। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे हमने बोला था तीन इंच हमारा ओपन रहेगा, तो ये तीन इंच हमारा ओपन है। और यहाँ पे हमारा जो कमर पट्टी है उसके अंदर बस यहाँ पे एक आपको डोरी बनाना है और यहाँ पे इसके अंदर डाल के आप इसको पहन सकते हैं, ठीक है। ये हमारा ओपन रहेगा। सो इस तरह से बहुत ही कम कपड़े के साथ, लगभग दो मीटर कपड़े के साथ ही आप एक बहुत ही खूबसूरत सा Skirt बना सकते हैं, ठीक है, जो पहनने के बाद बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो ये था आज का वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। तो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और कोई भी डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिए और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। So thank you so much guys for watching my video.